हेलो my friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel new sai classes में। हम लोग वीडियो कंटिन्यू कर रहे हैं class eleventh की math chapter twelve sequence of sequence of series anukram और श्रेणी। तो आइए कंटिन्यू कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। यदि किसी समांतर श्रेणी के एम पदों का योग एन पदों के योग के बराबर हो तो सिद्ध करना है। एम प्लस एन में पद का योग आपको सिद्ध करना है कि शून्य होगा। तो एस एम और एस एन, एम पदों का योग एस एम हो जाएगा और ये एस एन हो जाएगा, तो ये आपका मान हो जाएगा। यहाँ पर टू इसको क्या कर देंगे, क्रॉस कर देंगे, टू इसमें हो जाएगा क्रॉस। अब ब्रैकेट कर लेंगे ओपन। जब आप ब्रैकेट ओपन करोगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू ए एम, यहाँ पर जब आप करोगे तो एम ब्रैकेट में m minus one into d, ये हो जाएगा टू ए एन और plus n n minus one into d. अब यहाँ पर देखिए, अब इन दोनों को एक साइड में लाएंगे तो ये हो जाएगा two a m minus two a n equal to ये होगा n n minus one into d, और ये आपका उस साइड चला जाएगा m m minus one into d, bracket कर लेंगे ओपन। यहाँ पर इसमें आपका टू ए कॉमन हो जाएगा, एम माइनस एन हो जाएगा यहाँ। फिर यहाँ पर क्या करेंगे, डी को करेंगे कॉमन, तो डी को जब आप कॉमन करोगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ब्रैकेट ओपन कर देते हैं एन स्क्वायर माइनस एन, और यहाँ पर जब आप करोगे तो माइनस का एम स्क्वायर और प्लस का एम आ जाएगा। ये हो जाएगा टू ए ब्रैकेट में एम माइनस एन, और यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये माइनस का आ रहा है, ये प्लस का आ रहा है, तो यहाँ पर माइनस कॉमन कर देते हैं, माइनस डी, तो ये आपका हो जाएगा m square minus n square, सारे उल्टे हो जाएंगे क्योंकि माइनस कॉमन ले लिया तो चिन्ह उल्टे हो जाएंगे। अब यहाँ पर आपका माइनस का एम हो जाएगा और ये प्लस का एन हो जाएगा। अब यहाँ से इसको सॉल्व करते हैं, माइनस डी, तो यहाँ पर ये जो m square minus n square लिखा है इसको हम लिख सकते हैं एम माइनस एन और एम प्लस एन, यानी कि एम माइनस एन लाना है आपको, तो माइनस कॉमन कर देंगे तो एम माइनस एन ये भी आपका हो जाएगा। अब फिर ये आपका यहाँ से एम माइनस एन कॉमन हो गया, minus m minus n into d bracket में है आपका एम प्लस एन माइनस का वन, यहाँ पर आपका हो जाएगा टू ए ब्रैकेट में एम माइनस एन, ये कैंसिल आउट हुआ। तो यहाँ से टू ए की वैल्यू आपकी आ जाएगी कितनी, माइनस का डी ब्रैकेट में m plus n minus one, ये आ जाएगा।
अब उसमें कहा गया है कि m plus N पदों का योग शून्य होगा, ये आपको प्रूव करना है। तो यहाँ पर m plus N पद, तो m plus m पद होंगे तो m plus N यहाँ पर लिखेंगे आप m plus N अपान में टू टू ए, जो टू ए आएगा ना तो वहाँ पर ये मान रख देते हैं, माइनस का d m plus n minus m plus n minus one. जब यहाँ पर टू ए आएगा तो क्योंकि यहाँ पर आएगा two a plus m plus n minus one into d, अब यहाँ पर हो जाएगा m plus N वहाँ पर निकालना तो m plus n minus m plus n वहाँ पर, तो m plus n minus one into d, ये माइनस का आपका ये प्लस का कैंसिल आउट हो जाएगा और ये आपका m plus N अपान में टू इंटू जीरो मीन्स कितना आ जाएगा जीरो, और यही चीज़ आपको प्रूव करना था। ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। अगले क्वेश्चन की तरफ ले चलते हैं आपको। अगला क्वेश्चन हमारा है, यदि किसी समांतर श्रेणी के P तथा Q और R, P तथा Q तथा R पद का R पदों का योग क्रमशः जो है ए बी हो तो सिद्ध करना है ये चीज़। तो यहाँ पर P पद अगर दिया गया है तो P पदों का योग यानी कि एस पी बराबर यहाँ पर हो जाएगा A, S Q बराबर हो जाएगा यहाँ पर B और एस सी आर बराबर हो जाएगा कितना C। तो यहाँ पर एक एक को पहले हल करते हैं, थोड़ा सा ये बड़ा हो सकता है क्वेश्चन। तो यहाँ पर अगर एस पी को कहेंगे, एस पी का मान निकाल रहे हैं आप तो कितना हो जाएगा, एस पी का मान निकालने के लिए हो जाएगा P by two bracket two a plus P minus one into d हो जाएगा, क्योंकि P पदों का आप निकाल रहे हैं, वो बराबर ये है ए के। इसी प्रकार से आप एस क्यू का निकाल लेंगे तो एस क्यू का हो जाएगा Q by two bracket two a plus Q minus one into d, ये आपका बी बराबर हो जाएगा। इसी प्रकार से फिर आप एस आर का निकालोगे तो R by two two a. अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग मिस्टेक कर रहे हैं क्योंकि ए इसमें दिया गया है तो यहाँ पर कैपिटल मान लेते हैं, यहाँ पर कैपिटल मान लीजिए two a plus R minus one into d, ये सी के बराबर हो जाएगा। देखिए अगर ए मान लेते हैं हम तो ए यहाँ पर एक क्वेश्चन में दिया गया है तो फिर उसमें मैच कर जाता है तो फिर वो गलत हो सकता था आपको। तो यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर ये वैल्यूज़ आपने निकाल ली हैं। अब जब ये वैल्यूज़ आपने निकालनी है ए बी और सी की। तो यहाँ पर क्या करना है कि ये वैल्यूज़ जो है इस इक्वेशन में रख देना है। इसका ये साइड ले लेते हैं, A by P bracket Q minus R plus B by Q R minus P bracket में और प्लस सी बाई are और पी माइनस क्यू ब्रैकेट में ले लेते हैं। अब यहाँ पर क्या करेंगे, ए की वैल्यू आपकी ये दी गई है, ये पूरी, तो ये पूरी रखेंगे। ए की वैल्यू जब पूरी रखेंगे तो ये हो जाएगा पी बाई टू और इंटू वन बाई पी। देखिए ये पूरा मान आपका होगा, ये ए की जगह पर ये मान रखा जाएगा और यहाँ पर ये, तो यहाँ पर ए की जगह पर रखा तो पी बाई टू रख लिया और वन बाई पी हमारा यहाँ था। अब ब्रैकेट में हमारा बचेगा क्यू माइनस are और ये पूरे ब्रैकेट में बचेगा two A plus P minus one into D. इसी प्रकार से बी का रखेंगे तो बी का मान आपका कितना है, ये है क्यू बाई टू और इंटू ये वाला मान क्यू बाई टू है और ये मान कितना है वन बाई क्यू, इसमें मान रखना है क्यू, यहाँ पर पहले से आर माइनस पी है और ब्रैकेट में आपका बी का मान हो जाएगा ये two A plus Q minus one into D. अब उसी प्रकार से यहाँ पर हम सी का भी मान रखेंगे। जब सी का मान आप रखोगे तो यहाँ पर सी का मान कितना है आर बाई टू इंटू इसमें रखना है वन बाई are, तो ब्रैकेट में आपको हो जाएगा पी माइनस क्यू और जो इसका भी पूरा जो ये मान रखना है वो हो जाएगा two A plus R minus one into D, ये हो जाएगा। अब इसको हमें सॉल्व करना है, इसको हमको सॉल्व करना है। P से P cancel हो जाएगा, Q से Q हो जाएगा, R से R हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा हमें ध्यान देना है। अब आप देख रहे हो कि सभी में वन बाई टू कॉमन हो गया, तो वन बाई टू कॉमन हो गया पूरे में, तीनों में वन बाई टू यहाँ पर भी है, वन बाई टू यहाँ पर भी, वन बाई टू यहाँ पर भी है। अब क्या करेंगे आप, यहाँ पर सब टू ए है, तो अब यहाँ पर देखिए कि अगर हम और इसको सॉल्व करें तो ये ये हो जाएगा टू ए ब्रैकेट में क्यू माइनस are हो जाएगा और ये हो जाएगा पी माइनस वन और इसका मल्टीप्लाई करेंगे Q minus R into D, ये हो गया। अब इसी प्रकार से इसका भी कर लें तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा R minus P into two A और प्लस यहाँ पर हो जाएगा आर माइनस पी और Q minus one into D. और फिर जब इसका जब करेंगे तो ये भी आ जाएगा two A P minus Q और उसके बाद फिर इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आर माइनस वन और P minus Q into D, ये हो गया।
अब देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर हो गया वन बाई टू। अब देखिए टू ए यहाँ पर है, टू ए यहाँ पर भी है, टू ए यहाँ पर, तो टू ए दोनों में सब में कॉमन कर लेंगे, तो ये हो जाएगा क्यू माइनस are. जब इसमें करेंगे तो ये आर माइनस पी प्लस का हो जाएगा और प्लस ये पी माइनस क्यू हो जाएगा। अब इन सब में डी कॉमन है, तो डी जब कॉमन है तो क्या होगा, देखिए यहाँ से करेंगे तो ये पी क्यू हो जाएगा, यहाँ से करेंगे माइनस का पी आर होगा, ये आपका माइनस क्यू हो जाएगा और प्लस का आर हो जाएगा। अब डी इसमें भी कॉमन है तो इसको भी यहाँ पर कर लेंगे, डायरेक्ट करते चले जा रहे हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा P Q sorry P Q R हो जाएगा, क्यू आर होगा और ये माइनस का, इससे जब करेंगे तो क्यू आर हो जाएगा और ये माइनस का आर हो जाएगा। फिर यहाँ से जब करेंगे आप तो माइनस का पी क्यू हो जाएगा, माइनस का पी क्यू और ये माइनस माइनस प्लस का पी हो गया। अब ये करेंगे फिर अब इसका ब्रैकेट खोलेंगे उसी में और डी कॉमन है ना इसमें, तो यहाँ पर पी आर हो जाएगा और ये माइनस का क्यू आर हो जाएगा और ये माइनस का पी हो जाएगा और प्लस का क्यू हो जाएगा इंटू आपका डी कॉमन था। अब यहाँ से जब आप इसको सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर आप इसको सॉल्व कर रहे हैं तो क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, आर से आर, पी से पी कैंसिल हो गया। यहाँ पर पी क्यू से पी क्यू प्लस का है, ये माइनस का हो जाएगा, ये पी आर माइनस का है, ये प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का क्यू है, ये प्लस का क्यू हो गया, ये प्लस का आर है, ये माइनस का आर हो गया, और यहाँ पर माइनस का क्यू आर है, ये प्लस का हो गया, यहाँ पर प्लस का है, ये प्लस का पी हो गया। ये सभी जो है आपस में कट जाएंगे, तो कितना हो जाएगा वन बाई टू। इसको जब साल टू ए को अगर जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा और डी को भी जब करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। इस प्रकार से इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। और आप देखिए आपको प्रूफ भी यही करना था। क्वेश्चन समझिएगा, अगर कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन अगला। हमारा अगला क्वेश्चन है, यदि दो समांतर श्रेणियों के एनवें पदों के योग चौदह माइनस चार एन और अनुपात थ्री एन प्लस फाइव के अनुपात में हो तो उनके आठवें पदों में अनुपात आपको ज्ञात करना है। देखिए कैसे करेंगे इसको। ये जो है आपका दिया गया है अनुपात में, तो fourteen minus four n upon three n plus five equal to यहाँ पर हो जाएगा, एक सीरीज आपको माननी पड़ेगी इसकी और एक इसकी, तो ये कितना हो जाएगा एन बाई टू और ये हो जाएगा two a one plus n minus one into d. D तो पहला मान लेंगे, पहली सीरीज डी वन मान लेते हैं इसमें। अब यहाँ से करेंगे तो ये हो जाएगा दूसरे वाले को two a two plus n minus one into d two हो जाएगा। अब इसको जब सॉल्व करेंगे हम जब इसको आप सॉल्व करोगे, यहाँ पर अगर ये एन बाई टू से मल्टीप्लाई कराते चले जा रहे हैं अंदर, एन बाई टू से मल्टीप्लाई कराएं या यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर क्या करते हैं, अब जैसे हम यहाँ पर दो कॉमन ले लें, यहाँ से दो कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ से जब दो कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर टू हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा कितना ए वन और प्लस यहाँ पर नहीं है तो एन माइनस वन अपान में टू डी वन हो जाएगा। अपान में फिर करेंगे इसको तो एन बाई टू है और इन टू टू हो जाएगा कॉमन यहाँ पर भी, तो ए टू और प्लस ये हो जाएगा n minus one upon two d two हो जाएगा। ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे और आपका जो है अगर ये देखेंगे तो एन भी आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। तो आपका इतना बच गया है, इतना है आपका। आठवां पद आपको लेना है, कौन सा पद लेना है, आठवां पद लेना है। तो आठवें पद का अनुपात कितना हो जाएगा, आठवें पद का अनुपात आपका हो जाएगा, यहाँ पर पहली सीरीज में a one plus seven d one हो जाएगा और दूसरी सीरीज की बात करेंगे तो a two plus seven d two हो जाएगा। ये हो गया। अब जब आठवां पद आपको लेना है तो कितना हो जाएगा यहाँ पर n minus one equal to, यहाँ पर आठवां पद है तो एक कम करके लेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एन माइनस वन बराबर कितना हो जाएगा फोर्टीन, तो एन बराबर कितना आ जाएगा फिफ्टीन। ये एन की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टीन आपकी। अब ये एन की जो वैल्यू फिफ्टीन आई है यहाँ पर इसके सम इसमें रख देंगे हम, ये जो समीकरण हमारा है यहाँ पर हम रख देंगे। तो यहाँ पर जब एन का मान हम रखेंगे तो कितना हो जाएगा fourteen minus four n upon में थ्री एन प्लस का फाइव, तो ये हो जाएगा फोर्टीन माइनस फोर इंटू कितना है फिफ्टीन अपॉन यहाँ पर है three into fifteen plus five, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो माइनस का ट्वेंटी थ्री अपान में ट्वेंटी फाइव, ये आपका आ जाएगा अनुपात किसका, a one plus seven d one upon a two plus seven d two, ये आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है किसी समांतर श्रेणी का पीवां पद जो है वन बाई क्यू तथा क्यूवां पद वन बाई पी हो, तो सिद्ध करना है कि इसके पहले पी क्यू पदों का योग इसके पहले पी क्यू पदों का योग एक बटा दो इतना होगा। तो पीवां पद यानी कि ए पी बराबर दिया गया है वन बाई क्यू। तो ए पी का मतलब हो जाएगा A plus P minus one into D, ये हो जाएगा। और फिर अगर हम ए क्यू को करते हैं तो ये हो जाएगा one by P A plus Q minus one into D. अब क्या करते हैं कि यहाँ से हम ए और पी का मान, ए और डी का मान निकालेंगे, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस। तो यहाँ से जब हम ये मान निकालेंगे तो ये आपका कैंसिल आउट होगा। डी का मान कितना हो जाएगा, P minus one minus Q और प्लस वन, और ये आपका हो जाएगा one by Q minus one by P. तो यहाँ से आप क्या करोगे, वन से वन आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। तो डी की वैल्यू जब आप निकालोगे तो यहाँ पर पी माइनस क्यू है, और यहाँ पर जब एल सी एम लेंगे पी क्यू हो जाएगा, तो यहाँ पर कितना होगा, पी माइनस क्यू होगा। इससे इसको कैंसिल कर देंगे तो डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन बाई पी क्यू इसकी वैल्यू आ जाएगी। अब डी का मान किसी समीकरण में रख देते हैं, तो यहाँ पर अगर हम रखते हैं A plus P minus one into D में इक्वल टू यहाँ पर हो जाता है one by Q. One by जब क्यू होगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, A plus P minus one into D यानी कि वन बाई पी क्यू बराबर ये हो जाएगा one by A, sorry one by A नहीं वन बाई क्यू है, वन बाई क्यू हो जाएगा। अब यहाँ से आप ए की वैल्यू निकालोगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा one by Q minus P minus one upon P Q. अब इसको सॉल्व करेंगे आप तो इसका एल सी एम पी क्यू आ जाएगा। यहाँ पर पी नहीं है तो पी आप दे दीजिए इसको पी, और यहाँ पर ब्रैकेट ओपन कर दीजिए माइनस पी और प्लस का वन, तो ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से ए की वैल्यू आपकी आ जाएगी one by P Q, one by P Q. अब आपको निकालना है पी क्यू पदों का योग, तो एस पी क्यू बराबर कितना हो जाएगा, पी क्यू पदों का योग निकालना है तो यहाँ पर हो जाएगा P Q by two bracket में टू ए, तो ए की जगह पर ये आपका हो जाएगा one by P Q plus P Q minus one into D. D का मान कितना है, वन बाई पी क्यू है, तो यहाँ से हो जाएगा पी क्यू बाई टू और ये होगा two by P Q plus, अब इसको सॉल्व करेंगे तो इससे इसको सॉल्व करेंगे तो वन हो जाएगा, इसको करेंगे तो माइनस का वन बाई पी क्यू हो जाएगा।
अब उसके बाद में क्या होगा, एक इसमें से माइनस हो जाएगा तो कितना हो जाएगा पी क्यू बाई टू और यहाँ पर हो जाएगा <clears throat> one upon P Q और प्लस का वन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा पी क्यू बाई टू और यहाँ पर जब आप हर बराबर करेंगे तो पी क्यू और ये हो जाएगा वन प्लस पी क्यू, इससे आपका ये कैंसिल आउट हो जाएगा और आपका जो आंसर था वो आपका आ गया, ये आपका प्रूफ हो गया। एक क्वेश्चन और देखते हैं इसका। ये देखिए समांतर श्रेणी के पी पदों का योग, पी पदों का योग में एस पी, एस पी का मान दिया गया है आपको पी। एक बार क्वेश्चन चेक कर लेते हैं कि यही क्वेश्चन है। पी पदों का योग क्यू दिया गया है, पी पदों का योग क्यू है तथा क्यू पदों का योग पी है, तो निम्न पदों को ज्ञात करना है। एक मैं कर दे रहा हूँ, एक आप करिएगा। एस पी, एस पी बराबर हो जाएगा क्यू और एस क्यू बराबर हो जाएगा पी। तो यहाँ से देखिए कैसे करेंगे इसको। एस पी बराबर जब करेंगे तो यहाँ पर एस पी की जगह पर हमको लिखना पड़ेगा P by two two A plus P minus one into D. P वहाँ पद है तो पी ये हो जाएगा आपका, और बराबर में आपको लिखना है क्यू, ये क्यू के बराबर है, ये क्यू के बराबर है। अब यहाँ से और सॉल्व करेंगे तो ये आप लिख सकते हैं इसको two A plus P minus one into D is equal to two चला जाएगा उस साइड में तो टू क्यू अपान पी हो जाएगा। ये समीकरण वन बना दीजिए इसको। दूसरा एस क्यू वाला जो है वो हो जाएगा आपका Q by two two A plus Q minus one into D equal to हो जाएगा यहाँ पर पी। तो इसको जब करेंगे तो two A plus Q minus one into D equal to यहाँ पर करेंगे तो टू पी अपान क्यू हो जाएगा। इक्वेशन नंबर टू हो गया। अब इसको करेंगे सॉल्व तो यहाँ पर हो जाएगा two A plus P minus one into D बराबर टू क्यू बटे पी। अब इसको सॉल्व करते हैं तो माइनस माइनस ये माइनस ये कैंसिल हो जाएगा, तो डी जब करेंगे तो कितना हो जाएगा Q minus one minus P plus one, यहाँ पर होगा two P by Q minus two Q बटे पी। यहाँ से वन से वन कैंसिल आउट हो जाएगा तो ये डी ब्रैकेट में क्यू माइनस पी हो जाएगा। यहाँ पर क्या करेंगे, एल सी एम आपका पी क्यू हो जाएगा, कॉमन टू है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पी को जब करेंगे तो पी स्क्वायर हो जाएगा, इसको करेंगे तो क्यू स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से और इसको सॉल्व कर सकते हैं, माइनस का टू कॉमन करेंगे तो ये आपका हो जाएगा क्यू माइनस पी और क्यू प्लस पी, और ये आपका हो जाएगा पी क्यू। तो इस तरह से ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से d की वैल्यू आपकी निकल के आ रही है माइनस का two p plus q upon में पी क्यू, ये हो जाएगा, ये आपका d का मान निकल जाएगा। जब d का मान निकल जाएगा तो आप इसी प्रकार से a का मान निकाल सकते हैं। A का मान आप कैसे निकालेंगे, एक समीकरण में रख देंगे, two a plus p minus one into d कर दें, बराबर में हो जाएगा टू क्यू अपान पी। तो अब यहाँ पर टू ए है तो टू ए का मान निकालेंगे आप, तो ये कितना हो जाएगा two q upon p minus p minus one into d का मान हो जाएगा माइनस का two p plus q upon में पी क्यू। तो यहाँ से आप क्या करोगे, यहाँ पर देखिए दो इधर भी है और दो इसमें भी कॉमन है, तो दो को ख़त्म कर दीजिए आप। तो यहाँ पर एल सी एम आपका कितना हो जाएगा, पी क्यू हो जाएगा। तो पी क्यू हो जाएगा, यहाँ पर क्यू है तो और क्यू यहाँ पर हर में नहीं है तो क्यू स्क्वायर से गुणा क्यू से गुणा हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। यहाँ पर आपका हो जाएगा पी माइनस वन और पी प्लस क्यू। अब आप इसको सॉल्व कर लेंगे, यहाँ से आपका यहाँ पर अब ए का मान निकल रहा है, ए का मान निकल जाएगा। उसके बाद अब पी प्लस क्यू पद का निकालना है आपको, तो उस प्रकार से वहाँ से आप निकाल लेंगे। कोई भी दिक्कत होगी तो कमेंट करिएगा, इसका कुछ इसका भी वीडियो बना देंगे।